नमस्कार, the Kantap news और मेरा नाम है निशा सिंह। राजस्थान में सत्तारूढ़ कांग्रेस में आंतरिक विवाद समाप्त होने का नाम नहीं ले रहा। दरअसल Sachin pilot ने एक बार फिर दब चुके मुद्दे को हवा दे दी है और प्रधानमंत्री द्वारा ashok gehlot की तारीफ किए जाने को कहा है कि हमें इसे हल्के में नहीं लेना चाहिए, क्योंकि इसके पहले जब नरेंद्र मोदी जी ने गुलाम नबी आजाद की तारीफ की थी तो उसका नतीजा क्या रहा था वो हम सबके सामने है।
प्रधानमंत्री जी ने कल जो बयान दिए, जो बड़ाइयाँ करी, मैं समझता हूँ बड़ा दिलचस्प एक घटनाक्रम है, क्योंकि इसी प्रकार प्रधानमंत्री जी ने सदन के अंदर गुलाम नबी आज़ाद साहब की बड़ाइयाँ करी थी और उसके बाद क्या घटनाक्रम पैदा हुआ हम सबने देखा है। तो बड़ा इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट था कल का, जो प्रधानमंत्री जी ने सोते ही बड़ाइयाँ करी हैं। इसको बड़ा मैं इंटरेस्टिंग मानता हूँ और इतना लाइटली नहीं लेना चाहिए।
दरअसल राजस्थान में एक समारोह का आयोजन हुआ जिसमें प्रदेश के मुख्यमंत्री ashok gehlot, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी एक ही मंच पर मौजूद थे। इस दौरान प्रधानमंत्री ने ashok gehlot की तारीफ करते हुए उन्हें मंच पर बैठा हुआ सबसे सीनियर नेता बताया।
मुख्यमंत्री के नाते अशोक जी और हम साथ-साथ काम करते रहे और अशोक जी हमारी जो मुख्यमंत्रियों की जमात थी उसमें सबसे सीनियर थे, सबसे सीनियर मुख्यमंत्रियों में है। और अभी भी हम जो मंच पे बैठे हैं उसमें भी अशोक जी सीनियर मुख्यमंत्रियों में से एक है।
अगर दूसरे शब्दों में कहा जाए तो प्रधानमंत्री ने ashok gehlot के आगे दाना डालने की कोशिश की है, क्योंकि राजस्थान में इस वक्त संगठनात्मक स्तर पर बीजेपी की जो दुर्दशा है वो किसी से छिपी नहीं है। मोदी जी को लगा कि गहलोत अपनी तारीफ को सुनकर चने के झाड़ पर चढ़ जाएँगे, पर हुआ इसके बिल्कुल उलट। ashok gehlot जब माइक पर बोलने गए तो तारीफों का जवाब उन्होंने अपने ही अंदाज में हँसते हुए दिया। उन्होंने कहा कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जब फॉरेन यात्राओं पर जाते हैं तो उनकी बहुत तारीफ होती है। उसके पीछे का कारण है हमारा देश धर्मनिरपेक्ष देश है और मोदी जी एक ऐसे देश से आते हैं जो कि गांधी और नेहरू का देश है। सुनिए क्या कुछ कहा ashok gehlot ने।
प्रधानमंत्री मोदी जी जाते हैं दुनिया के मुल्कों में तो कितना सम्मान मिलता है इनको। क्यों मिलता है? क्योंकि नरेंद्र मोदी जी उस देश के प्रधानमंत्री हैं। नरेंद्र मोदी जी उस देश के प्रधानमंत्री हैं जो हमारे मुल्क में आए हैं, जो गांधी का देश है, जहाँ लोकतंत्र की जड़ें मजबूत है, गहरी है। सत्तर साल के बाद में वहाँ लोकतंत्र जिंदा रहा है। ये दुनिया को एहसास होता है तो उनको गर्व होता है कि उन देश का प्रधानमंत्री मोदी जी हमारे मुल्क में आ रहे हैं। तो आप सोच सकते हो कि किस प्रकार से ये देश आगे बढ़ा है और क्या।
तो जब ashok gehlot ने इस बात का करारा जवाब दे ही दिया था तो sachin pilot को इस मुद्दे को उठाने की आखिरकार जरूरत क्या पड़ी? साथ ही sachin pilot ने कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष के चुनाव के समय राजस्थान में हुए सियासी घटनाक्रम का भी जिक्र किया और कहा कि बागी विधायकों के खिलाफ अभी तक अनुशासनात्मक कार्रवाई क्यों नहीं की गई। sachin pilot ने पार्टी के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे से कड़ी कार्रवाई करने की मांग की है। साथ ही उन्होंने पार्टी को याद दिलाया है कि इंसान कितना ही बड़ा क्यों ना हो, पार्टी के नियम कानून सभी के लिए एक समान है। अब सवाल यह है कि sachin pilot आखिरकार दफन हुए मुद्दे को क्यों उठा रहे हैं, क्यों उसे जिंदा करने की कोशिश कर रहे हैं, क्या इसके पीछे उनका कोई हिडन एजेंडा है? आपको याद ही होगा, लॉकडाउन से पहले sachin pilot बागी हो गए थे और अपने 22 समर्थकों के साथ गुरुग्राम के एक रिसोर्ट में थे। तब ashok gehlot ने ही उनके सियासी मंसूबों पर पानी फेर दिया था और अब sachin pilot back to the pavilion है। राजस्थान के मुख्यमंत्री ashok gehlot ने भी sachin pilot के बयान पर अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने कहा है कि sachin pilot को ऐसी टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। केसी वेणुगोपाल ने पार्टी में सभी से इस तरह की कोई भी टिप्पणी नहीं करने को मना किया है। हम चाहते हैं कि सभी अनुशासन का पालन करें। अब ऐसे में sachin pilot का ये बयान आना कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी को चुनावों में बड़ा नुकसान करा सकता है। वहीं कांग्रेस के तेज तर्रार प्रवक्ता सुप्रिया श्रीनेत ने भी मोदी जी के ashok gehlot की तारीफ किए जाने पर अपना रिएक्शन दिया है और कहा है कि ashok gehlot ने पीएम को आईना दिखाने का काम किया है और कहा है कि ashok gehlot ने पीएम को आईना दिखाने का काम किया है। वहीं राजस्थान बीजेपी की अगर हम बात करें तो पार्टी में सब कुछ ठीक नहीं चल रहा। बीजेपी इस वक्त बिखरी हुई है, पार्टी के अंदर टकराव है, पार्टी के सामने कई गंभीर समस्याएं हैं जिससे निपटना बीजेपी के लिए बड़ी चुनौती है, क्योंकि चुनाव दहलीज पर है, काम बहुत है और वक्त बेहद कम। आपकी इस खबर को लेकर क्या राय है हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें।